अच्छा तो आज का जो हमारा टापिक है वो है how to find distance between two points और two coordinates यानि two points के दर्मयान हम distance कैसे find out करते है with the help of this formula तो ये आपके पास point one है और ये point two और ये point one के coordinate है और ये point two के coordinate है तो इसके दर्मयान जो पासला है वो हम कैसे find out करते हैं तो आपके पास ये पारमूला है पॉल यानि पॉलिनामियल और इस्टिंग 2 माइनस इस्टिंग 1 कामा नर्टिंग 2 माइनस नर्टिंग 1 तो आपके पास आएगा डिस्टिंस यह हम कैसे पाइंड आउट करते है कल्कुलेटर की मदद से तो ये जो लिका हुआ है पॉल यानि पॉली नामेल ये आप देख सकते हैं ये option यहाँ पे लिका हुआ है तो ये हमने प्रेस करना है और इसके बाद जो coordinates है वो हमने step by step put करना है तो पहले हमने क्या करना है 3000 minus 2000 पर इसके बाद कामा और जो nothing two or nothing one है यह हमने put करना है तो nothing one आपके पास क्या है 4000-5000 तो अभी हमने is equal का button दबाना है तो आपके पास यह आ गिया 1414.21 यानि आपके पास यह आ गिया यह distance ठीक है 1414.21 एक ठीक है अगर यह put में है तो आपके पास यह put में पास ला गिया distance आ गिया अगर यह meter में चल रहा है यानि यह coordinate जो है अगर meter में चल रहा है तो आपके पास यह आ गिया meter में distance ठीक है यह इन दोन पॉइंटों के दरम्यान distance आपके पास आ गिया ये देखो ये बहुत ही सेंपल है यानि ये इस्टिंग 2 और ये इस्टिंग 1 ये आप देख सकते हैं और ये नार्टिंग 2 और ये नार्टिंग 1 तो इसी तरह ये आपने इस परमूले में पूट करना है और कल्कुलियाटर की मदद से आप इसकी जो डिस्टिंग है ये दोनों के दरम्यान ये पाइंड आउट कर सकते हैं अगर मीटर में है तो भी पाइंड आउट कर सकते हैं तो आज के लिए इतना ही निक्स्ट वीडियो मिन्शाला मिलते हैं तो उसके लिए आप इस चैनल को हैं और शेयर भी करना है अपने फ्रेंड्स के साथ ठीक है तो डूंट फर्गेट टू लाइक शेयर और सब्सक्राइब इस चैनल ठीक है मिलते हैं शाल्ला निक्स्ट वीडियो के साथ तिल देन यू टेक कियर बाबाए